Mutual funds are good for you, ये हम सबने बहुत सुना है, लेकिन ये ना एक बहुत जनरल स्टेटमेंट है। इन्वेस्टिंग चाहे स्टॉक्स में हो रहा हो या Mutual Funds में, ज्यादा जरूरी ये है कि आपको पता हो कौन से स्टॉक्स और कौन से Mutual Funds में invest नहीं करना है, क्योंकि अगर हमने बुरे funds अवॉइड कर लिए ना तो हमारे रिटर्न्स अपने आप अच्छे हो जाने वाले हैं। तो आज इस वीडियो में हम फोकस करने वाले हैं कि कौन से Mutual Funds में invest नहीं करना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra। शुरू करते हैं Mutual Funds का एक्सरे फिनोलॉजी में। तो आज हम आठ ऐसे कैटेगरी ऑफ funds को डिस्कस करने वाले हैं। जी हां, आठ जिनमें आपको निवेश नहीं करना है। सबसे पहला है, और यह मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, बैलेंस्ड या हाइब्रिड funds. ये ना एक बहुत अच्छा तरीका है म्यूचुअल फंड कंपनीज का ज्यादा पैसे कमाने का, क्योंकि सबसे ज्यादा फीस किसी भी म्यूचुअल फंड को कौन से फंड में मिलती है? एक्टिव इक्विटी funds में मिलती है, यानी म्यूचुअल फंड जो स्टॉक्स में निवेश करते हैं और जिसमें फंड मैनेजर स्टॉक्स पिक करता है, एक्टिव इक्विटी funds. कम किस में मिलती है? डेट funds में या इंडेक्स funds में। तो मैं बैलेंस्ड फंड ले आता हूं जिसमें मैं आपको यह बोलूंगा कि मार्केट के उतार चढ़ाव में ये फंड ऑटोमेटिक बैलेंसिंग करेगा, आपको कुछ नहीं करना और पता नहीं क्या क्या। सच्चाई ये है कि ये फंड 30-40% डेट में लगाएगा, 30-40% इक्विटी में लगाएगा, कुछ 10-15% कैश रखेगा, और ये सब करने के बदले वो आपसे इक्विटी फंड जितनी फीस ले लेगा। यानी आधा पैसा ही इक्विटी में लगाओ, लेकिन फीस ऐसी मिले जैसे पूरा पैसा इक्विटी में लगा हुआ है। और वैसे भी ये बैलेंस करना कि कब इक्विटी में लगाना है कब डेट में लगाना है, इसके लिए आपको फंड मैनेजर की क्या जरूरत। आप सोचिए, आपके पास एक लाख रुपए हैं, कितने ऐसे पैसे हैं उसमें से जिस पे आप थोड़ा ज्यादा रिस्क ले सकते हैं, वो एक प्योर इक्विटी फंड में लगा लीजिए, और किस पैसे पे आप कम रिस्क लेना चाहते हैं उसको लिक्विड फंड या एफडी में डाल दीजिए। आप ना आधा परसेंट फीस भी बचा लेंगे और हमेशा कंट्रोल आपके हाथ में होगा। तो ये बैलेंस्ड और हाइब्रिड फंड वाला कंसेप्ट मेरी समझ में तो भैया बिल्कुल नहीं आता। Second category, fund of funds. पता नहीं कई लोगों ने ये नहीं सुना होगा, लेकिन बड़ा ही अजीब सा कंसेप्ट है। देखिए, म्यूचुअल फंड क्या है, आपको खुद स्टॉक्स पिक करने की मेहनत ना करनी पड़े तो एक टीम ऑफ एक्सपर्ट्स कई सारे स्टॉक्स का बास्केट बना देती है और जनता उसमें invest करती है, उसको कहते हैं म्यूचुअल फंड। अब फंड ऑफ funds क्या है, आपको funds सिलेक्ट ना करने पड़े, इसके लिए एक टीम ऑफ एक्सपर्ट अच्छे funds सिलेक्ट करती है और उन funds में invest करती है, उसका एक फंड बनाती है और आपसे पैसे मंगाती है। यानी फंड ऑफ funds वो फंड है जो बाकी Mutual Funds में invest करता है। तो एक म्यूचुअल फंड का बास्केट बना के वो फंड बनता है, वो डायरेक्टली स्टॉक्स में invest नहीं करता। तो एक तो वो फंड ऑफ फंड जिन Mutual funds में invest कर रहा है, बहुत कंफ्यूजिंग है। वो फंड ऑफ फंड जिन funds में invest कर रहा है वहां तो फीस लगी रही है, लेकिन अब ये खुद भी एक फंड है, ये भी अपनी फीस ले रहा है, यानी डबल फीस लग रही है। किस चीज में invest करने में? Mutual funds में invest करने में। बिल्कुल ही यूजलेस कंसेप्ट है, प्लीज invest मत करिएगा। और अब हम आ रहे हैं हमारी तीसरी कैटेगरी पे, एनएफओ की, न्यू फंड ऑफरिंग्स की। अब डिस्कस करते हैं एनएफओ में invest क्यों नहीं करना है। आज म्यूचुअल फंड मार्केट में ना सैकड़ों स्कीम्स अवेलेबल है, बहुत बहुत सारी स्कीम्स अवेलेबल हैं। तो मैं उन स्कीम्स में से कोई स्कीम को ना चुन के एक ऐसी स्कीम में invest करूं जो अभी अभी लॉन्च हो रही है और जिसका खूब मीडिया में एडवर्टाइजमेंट हो रहा है, आपका एजेंट भी आपके पीछे पड़ा हुआ है कि इस एनएफओ को ले लो। क्यों? क्योंकि उस फंड में खूब सारा पैसा मंगाना है, तभी तो उस फंड को चलाना प्रॉफिटेबल होगा ना। लेकिन उस फंड का कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, फंड मैनेजर टीम हो सकता है इनएक्सपीरियंस्ड हो, क्या ऑब्जेक्टिव है वो ऑब्जेक्टिव या वो मैंडेट प्रूवन नहीं है। तो मैं इतने सारे पुराने वेल एस्टैब्लिश्ड स्कीम्स को, funds को छोड़ के सिर्फ क्योंकि हवाबाजी बहुत हो रही है इस नए फंड ऑफरिंग के अराउंड, मैं उसमें invest क्यों कर लूं? तो ज्यादातर एनएफओज को हमेशा अवॉइड करिए। थोड़ा साबित करने दीजिए ना, एक साल हो जाने दीजिए, दो तीन साल हो जाने दीजिए, देखते हैं वो फंड जो बोल रहा है वो सच में दे पाता है कि नहीं, उसके बाद कर लेंगे। वो फंड तो हमेशा के लिए आ रहा है, कौन सा दो साल में बंद हो जाना है, तो वो फंड तो आ रहा है, अब इसी बाजार में रहेगा, मैं भी देखूं दो साल कैसा परफॉर्म करता है, उसके बाद निवेश करूंगा। एनएफओ से बच के रहिए। तो ये हो गई तीन कैटेगरीज, अभी पांच कैटेगरीज और हैं। अब हम डिस्कस करने वाले हैं फोर्थ कैटेगरी। ये शायद थोड़ी ऑब्वियस है, आपको पता है, लेकिन कई लोग ना इसमें फंस जाते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इसमें से सही तरीका क्या है निकलने का, क्योंकि कई बार हम जल्दबाजी में हड़बड़ा के निकलते हैं और चार्जेस पे करते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं Regular funds की। Regular funds यानी कि जब भी आप निवेश कर रहे हैं तो लगभग सौ में से एक रुपये उस कंपनी के पास जा रहा है जो डायरेक्ट प्लान्स में भी जाता है, जिसकी वो स्कीम है, और एक सवा रुपया उसके पास भी जा रहा है जिस एजेंट ने आपको वो स्कीम सजेस्ट की। तो सौ में से 98 रुपीज ही आपके उस फंड में लग रहे हैं, डायरेक्ट प्लान में 99 रुपीज लगेंगे। ये एक जनरल एग्जाम्पल है, ये कम ज्यादा हो सकता है। तो अब ये तो ज्यादातर लोगों को पता है कि Regular प्लान्स में invest नहीं करना है, डायरेक्ट प्लान्स में invest करना है। लेकिन अगर आप Regular प्लान में इन्वेस्टेड हैं तो आप क्या कर सकते हैं? और कई बार ना ऐसा लगता है कि ये एक परसेंट से क्या फर्क पड़ने वाला है, क्यों मैं एक परसेंट बचाऊं? तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं ये एक परसेंट बचाना क्यों जरूरी है। तो मान लीजिए हम एक्सिस ब्लू चिप फंड का एग्जाम्पल लेते हैं। आप इसमें दस साल तक एसआईपी करते हैं दस हजार रुपए महीने की, तो दस साल बाद एक एक्सपेक्टेड पास्ट रिटर्न्स के हिसाब से दस साल बाद आपके पास होंगे, अगर आप Regular प्लान में invest कर रहे हैं तो 29 लाख रुपीस के आसपास। वहीं अगर आप डायरेक्ट प्लान में निवेश करते हैं तो आप एक परसेंट के आसपास बचाएंगे और दस साल बाद आप दो लाख दस हजार रुपए ज्यादा कमा रहे होंगे, यानी आपके पास 31 लाख रुपीस से कुछ ज्यादा पैसा होगा। 2 लाख रुपए से ज्यादा का फर्क पड़ रहा है 10 सालों में। तो ये 1% कई बार देखने में छोटा लगता है, लेकिन इन द लॉन्ग रन ये लाखों के फर्क में बदल जाता है और इसीलिए ये 1% बचाना जरूरी है। तो I am sure ज्यादातर जो ये लोग वीडियो देख रहे हैं वो डायरेक्ट प्लान्स में ही निवेश करते हैं, लेकिन अगर आपने Regular प्लान्स में invest किया हुआ है तो अब आप कैसे स्विच कर सकते हैं इंटेलिजेंटली और 1% एक्स्ट्रा बचा सकते हैं, ये मैं आपको बताता हूं। तो आप Regular से डायरेक्ट में स्विच होने के लिए बेस्ट तरीका है कि आप INDmoney app use करिए। इनका ऐप ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है वो सारे mutual funds जहां आप Regular प्लान के चार्जेस पे कर रहे हैं। फिर इनका स्विच कैलेंडर आपको हेल्प करता है डिसाइड करने में कि कब स्विच करना है। एग्जिट लोड का इंपैक्ट भी ये आपको बता देता है कि कब आप स्विच करेंगे तो एग्जिट लोड नहीं लगेगा, और short term capital gain, long term capital gain, ये taxes का इंपैक्ट क्या होगा वो भी एक फैक्टर होता है डिसीजन मेकिंग में कि कब स्विच करना है, वो भी ये ऐप आपको बता देता है। तो बेसिकली ये सारे फैक्टर्स देख के ये ऐप आपको बता देगा कि आपके सारे Regular प्लान्स में से कब आपको स्विच करना चाहिए, कौन सी स्कीम्स को और किनको होल्ड करना चाहिए, और बाद में जब दूसरी स्कीम्स भी आप एग्जिट अप कर सकते हैं। और ये सब करने का INDmoney app में कोई चार्ज नहीं लगता और आप mutual funds के नए डायरेक्ट प्लान्स में भी इसी ऐप के थ्रू बिना किसी कमीशन के invest कर सकते हैं। इस ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम बढ़ते हैं पांचवी कैटेगरी की तरफ, जो है लार्ज कैप funds. नहीं नहीं, डोंट गेट मी रॉन्ग, आपको लार्ज कैप funds में invest बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन लार्ज कैप एक्टिव funds में invest आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि रिक्लासिफिकेशन जो हुआ 2 साल पहले सेबी के द्वारा, उसके बाद लार्ज कैप funds का यूनिवर्स ना अब केवल 100 स्टॉक्स का है। पहले क्या होता था कि कई फंड बोलते तो थे लार्ज कैप है, ताकि आप उन funds को सेफ समझ के उनमें invest करिए, लेकिन हम क्या देखते हैं, पास्ट रिटर्न्स, और ये म्यूचुअल फंड कंपनीज को भी पता है, तो वो लिखते तो थे कि हमारी स्कीम लार्ज कैप है, लेकिन ज्यादा रिटर्न्स लाने के लिए ज्यादा रिस्क लेते थे, मिड कैप और स्मॉल कैप में निवेश करते थे, और क्योंकि हम पास्ट रिटर्न्स देख के invest कर रहे हैं, हम अट्रैक्ट हो जाते थे। जबकि हम क्या सोच रहे हैं कि ये सेफ फंड है क्योंकि इसमें लार्ज कैप लिखा है, लेकिन वो रिस्क ज्यादा ले रहा है। तो ऐसा ना हो, हमारी एक्सपेक्टेशन के साथ खिलवाड़ ना हो, इसलिए सेबी ने रिक्लासिफिकेशन किया था, जिसमें यह कहा था कि अगर कोई लार्ज कैप फंड है तो उसको अपना 80% पैसा लार्ज कैप स्टॉक्स में ही लगाना है, और लार्ज कैप स्टॉक्स भी सेबी ने क्लासिफाई कर दिए थे top 100 stocks by market cap. तो अब सारे लार्ज कैप funds ना इन्हीं 100 स्टॉक्स में से स्टॉक्स पिक करते हैं, जिसमें से 15-20 ऐसे हैं जिनकी फंडामेंटली क्वालिटी डिटोरिएट हो रही है, तो उनमें बहुत कम funds invest करते हैं, करना भी नहीं चाहिए। तो यानी 80-85 स्टॉक्स का ही यूनिवर्स बचता है, 80-85 स्टॉक्स का। और एक म्यूचुअल फंड स्कीम में 30 से 50 स्टॉक्स होते हैं। कई सारी mutual fund large cap schemes हैं, 40-50 स्कीम्स हैं, तो वो पचासों स्कीम्स उन्हीं 80 स्टॉक्स में से 30, 40, 50 स्टॉक्स पिक कर रही हैं, यानी सारी स्कीम्स एक जैसी हैं।
तो जब सारी स्कीम्स एक जैसी हैं तो मैं फीस क्यों दूं एक परसेंट? इससे अच्छा मैं एक लार्ज कैप इंडेक्स फंड में invest कर लूं। इसीलिए उस एक परसेंट को बचाइए, लार्ज कैप में इंडेक्स फंड को चूज करिए और actively managed funds large cap category में अवॉइड कर सकते हैं। अगली कैटेगरी है मिड कैप funds की। सिमिलर रीजनिंग, सेबी ने फिर से यही किया। मिड कैप यानी मार्केट कैप वाइज 101st कंपनी से लेके 250th कंपनी, 150 कंपनियों का, 150 कंपनीज का ही बास्केट है। फिर से पचासों मिड कैप स्कीम्स हैं, सबको उन्हीं 150 कंपनियों में से पिक करना है और उसमें भी 50 कंपनीज ऐसी हैं जिनके फंडामेंटल्स डिटोरिएट हो रहे हैं, यानी अगेन 100 कंपनीज का ही बास्केट बचता है जिसमें पचासों मिड कैप स्कीम्स पैसे लगा रही हैं। तो फिर से फालतू की फीस क्यों देना? इसीलिए मिड कैप से बेटर है कि आप एक actively managed large and mid cap fund ले लीजिए। उसमें क्या होता है, यूनिवर्स एक्सपांड हो जाता है, टॉप 100 लार्ज कैप कंपनीज भी, 150 मिड कैप कंपनीज भी। तो फंड मैनेजर को भी ये स्कोप मिलता है कि अब उसके पास 250 कंपनीज का यूनिवर्स है 30-40 अच्छे स्टॉक्स पिक करने के लिए, तो वो भी अपना टैलेंट दिखा पाता है और हो सकता है वो मार्केट को आउट परफॉर्म करे, जिस केस में आप जो 1% उसको फीस दे रहे हो ना, वो जस्टिफाइड है। सेवेंथ कैटेगरी, सेक्टोरल या थीमेटिक funds. ज्यादातर ऐसे फंड से दूर रहिए। एक active pharma fund, IT fund. पहली चीज तो ना, ये जो सेक्टर funds होते हैं ये बहुत रिस्की होते हैं। अच्छे समय में बहुत ज्यादा रिटर्न्स देते हैं, लेकिन बुरे समय में बहुत बहुत ज्यादा लॉस भी देते हैं। और जैसा मैंने शुरू में कहा, इन्वेस्टिंग में ये जरूरी है कि क्या नहीं करना है, और इन्वेस्टिंग में ये भी जरूरी है कि एक साल ज्यादा रिटर्न आया, अगले साल ज्यादा लॉस हो गया, ऐसे में कंपाउंडिंग नहीं होगी। पहला रूल जो वॉरेन बफेट भी कहते हैं is to never lose money. तो पहला रूल है आप अपना पैसा ऐसी जगहों पे लगाएं जहां पैसे खोने का डर कम हो। इन सेक्टोरल या थीमेटिक funds में पैसे बनाने का चांस बहुत होता है, लेकिन खोने का चांस भी उतना ही होता है। और एक साल आपने पैसा बना लिया, 100 का 150 हो गया, अगले साल वो 100 का 75 हो जाए तो क्या फायदा। कई बार सारे Mutual funds को अगर आप कंपेयर कर लेंगे ना, तो सेक्टोरल और थीमेटिक funds में फीस भी सबसे ज्यादा होती है, फीस भी सबसे ज्यादा, रिस्क भी सबसे ज्यादा। लेकिन क्योंकि फीस सबसे ज्यादा है तो ये लोग तो आपको खूब मार्केटिंग करेंगे ही कि सेक्टोरल funds में निवेश करिए, लेकिन वो कहते हैं ना, वो मत खरीदिए जिसकी सबसे ज्यादा मार्केटिंग की जा रही है। अब बात करते हैं एट्थ कैटेगरी की, जो है most debt funds. Debt funds ना रिटेल इन्वेस्टर्स को ज्यादातर डेट फंड से दूर ही होना चाहिए, एक्सेप्ट बहुत अल्ट्रा शॉर्ट ड्यूरेशन फंड हो, लिक्विड फंड हो, ओवरनाइट फंड हो, जो आप लिक्विडिटी पर्पसेस के लिए invest करते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए डेट funds में invest करना एक रिटेल इन्वेस्टर को मुझे ये बहुत ज्यादा सेंसिबल नहीं लगता। आप एक परसेंट डेढ़ परसेंट रिटर्न कम मिलेगा, लेकिन किसी सेफ एनबीएफसी।
small finance bank या फिर एक अच्छे प्राइवेट बैंक में एफडी करा लीजिए, एक डेढ़ परसेंट कम मिलेगा लेकिन सिक्योरिटी ज़्यादा रहेगी। और जिस पैसे में रिस्क लेना है उसको इक्विटी फंड में invest करिए। तो ये डेट फंड्स ना एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए कहीं बीच में फंस जाते हैं और मुझे बहुत ज़्यादा यूजफुल नहीं लगते। तो मोस्ट डेट फंड्स को एक्सेप्ट बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन वाले के जिसमें आप कर सकते हैं, मोस्ट डेट फंड्स को अवॉइड करिए। तो उम्मीद करता हूं कि अब आपको क्लैरिटी मिली होगी कि कोई चाहे कुछ भी बोले, कितना भी एडवर्टाइजमेंट आए, कौन सी फंड कैटेगरीज आपको अवॉइड करनी है। अगर ये क्लैरिटी मिली है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स बहुत सारे हैं। मैं आपको बताता रहूंगा कि कहां कहां निवेश नहीं करना है और कहां कहां निवेश करना है, दोनों चीजें बताऊंगा, इसलिए बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। और इस वीडियो को जो भी आपके friends, family members mutual funds में invest करते हैं उनके साथ भी शेयर कर दीजिएगा। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे videos. This is Pranjal Kamra signing off, bye bye.